प्रोग्राम स्वस्थ जीवन में मैं अवरिंदर आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। स्वस्थ जीवन, पोषण भी, पढ़ाई भी। जैसे कि आप सब जानते हैं कि भारत सरकार की तरफ से 1 सितंबर से लेकर 30 सितंबर तक Poshanmaah मनाया जा रहा है। पिछली बार हमने बात करी थी क्या है Poshanmaah और इसे मनाना क्यों ज़रूरी है। हर साल इसका कोई ना कोई थीम होता है और इस बार जो थीम है वो है पोषण भी और पढ़ाई भी। आइए जानते हैं कि ये पढ़ाई क्या केवल पोषण से ही जुड़ी हुई है और इस पढ़ाई और पोषण के लिए सरकार की तरफ से कैसी गतिविधियां चल रही हैं। अगर ग्राउंड लेवल पे बात करें तो कैसे इन गतिविधियों को हम इम्प्लीमेंट कर पा रहे हैं, क्या अचीवमेंट्स अब तक रही हैं। और इस विषय पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं Major Neelam Kumari, associate NCC officer, associate professor, government home science college sector 10 Chandigarh से। और इनके साथ हैं Mrs Palika Arora, PCS, director social welfare women and child development Chandigarh administration. और इन्हीं के साथ हैं सिद्धांत, जो कि Rocket Learning एनजीओ से हैं और Co-Founder हैं Rocket Learning के। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। मैम, अगर बात करें इस Poshanmaah की, पोषण और पढ़ाई दोनों चीज़ें जो हैं वो साइमल्टेनियसली साथ साथ चल रही हैं, लेकिन अगर एनसीसी की बात करें तो एनसीसी इस मुहिम के साथ कैसे जुड़ी हुई है?
पोषण और पढ़ाई, हमारे साथ एनसीसी गर्ल्स कैडेट हैं। तो जो ये गर्ल्स कैडेट हैं ये हमारा Government Home Science College में पढ़ाई के लिए आते हैं, बीएससी होम साइंस की डिग्री करते हैं। हमारा यहाँ पर फूड एंड न्यूट्रिशन एक डिपार्टमेंट है जो हम उनको स्पेशली फूड एंड न्यूट्रिशन की जानकारी देते हैं। Which are the ingredient जो इम्पोर्टेंट हैं, कौन कौन सी चीज़ों में क्या क्या तत्व अवेलेबल हैं। तो वो सारी जानकारी लेने के बाद हमारी गर्ल्स जो कि एनसीसी एक एडिशनल उनका आ, वो है रिस्पॉन्सिबिलिटी कि जो भी चीज़ वो यहाँ पे सीख रहे हैं वो कम्युनिटी में जाती हैं और उनके साथ शेयर करती हैं, उनको इन्फॉर्मेशन देती हैं।
जी।
Because भोजन पोषण तो सभी करते हैं, लेकिन उनका कार्य ये होता है कि भोजन सिर्फ ये नहीं कि एक बच्चे को चाहिए या माँ को चाहिए।
जी। जी।
जब से बच्चे का बर्थ होता है, मतलब सिंस कंसेप्शन से लेके till death we need food.
जी। जी।
तो वो ऐसा, और हर स्टेज पर हर भोजन की हर तत्व की अलग अलग महत्व है।
हम्म। जी।
तो आप ये नहीं कह सकते कि प्रोटीन अभी खाओ तब नहीं खाओ, प्रोटीन हर स्टेज में खाना है। तो जब प्रेग्नेंट लेडी होती है, गर्भावस्था में होती है, तो अगर गर्भावस्था में अगर आपने नहीं ध्यान दिया, भले ही वो बच्चे पे नहीं खा रहा लेकिन माँ खा रही है तो माँ से बच्चे पे जा रहा है।
जी।
तो हमें वहाँ से उनको जानकारी देनी अत्यंत आवश्यक है कि आपको प्रोटीन खाना है, आयरन खाना है, सिर्फ क्या कहते हैं पेट नहीं भरना है।
जी। बेसिकली आप अवेयरनेस क्रिएट करने का काम जो है वो करते हैं,
अवेयरनेस क्रिएट करते हैं। तो एनसीसी एक हमारा जरिया होता है और हमारी गर्ल्स फील्ड में जाती हैं और यही सारी इन्फॉर्मेशन है, बहुत तरह तरह की इन्फॉर्मेशन है जो मैं आपके साथ।
विजिट करते हैं डोर टू डोर। जी जी, हम जिसके बारे में अब आने वाले प्रोग्राम में हम बात करेंगे।
हाँ जी।
पलिका मैम, अगर आपसे मैं जानना चाहूँ कि हम बात करते हैं पोषण भी और पढ़ाई भी, क्या ये जो पढ़ाई है केवल पोषण की ही है?
जो आप सब जानते हैं कि हम Poshanmaah जो है वो मना रहे हैं और इस बार सरकार की तरफ से जो थीम रखी गई है वो है पोषण भी और पढ़ाई भी।
जी।
सो, इस थीम का जो तात्पर्य है वो ये है कि बच्चा ना कि सिर्फ पोषक हो, उसको सिर्फ अच्छा पोषण नहीं चाहिए, उसके साथ साथ वो शिक्षित भी हो।
हम्म। हम्म। जी।
तो इसमें जो हम ज्ञान दे रहे हैं वो पोषण के बारे में है और उसके साथ साथ इसके ऊपर भी जोर दिया जा रहा है कि जो छोटे बच्चे जो आंगनवाड़ी में आते हैं हम उनको भी एक शिक्षा शिक्षा के माध्यम से उनको एक मेन स्ट्रीमलाइन एजुकेशन में उनको जोड़ सकें, क्योंकि वो बच्चे बहुत छोटे होते हैं तो इसलिए जो early childhood care and learning का जो कॉन्सेप्ट है तो वो उसको जो इंट्रोड्यूस किया जाता है वो आंगनवाड़ीज़ में उसको इंट्रोड्यूस किया जाता है।
जी। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो जो ये शिक्षा है, जो ये है, वो सिर्फ पोषण की नहीं है, उसके साथ साथ पढ़ाई की भी है।
जी।
और कोशिश की जाती है कि उनके पेरेंट्स को, उनके माँ बाप को हम उनके अच्छे न्यूट्रिशन के बारे में बच्चों को बताया जा सके, उनके पेरेंट्स को बताया जा सके कि इस नाजुक उम्र में उनको अगर अच्छा पोषण मिलेगा तो वो जो एक हम कह सकते हैं कि एक बिल्डिंग की जो बेस है, जो नींव है, वो इस उम्र में बनता है। तो अगर बच्चा अच्छा खाएगा, अगर उसके प्रोटीन कंटेंट या बाकी जो भी हमारी शारीरिक ज़रूरतें हैं, तो अगर बच्चे की नींव जो है वो मजबूत होगी तो वो एक अच्छा इंसान बनेगा, उसके साथ साथ एक स्वस्थ इंसान जो है वो बनेगा।
जी। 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 जी।
तो ये जो पोषण और पढ़ाई भी जो इसके साथ हम यही कोशिश कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा माँ बाप को अच्छे पोषण के बारे में जागरूक किया जाए और बच्चों को main line main stream education में उनको जोड़ा जा सके।
हम्म। जी। जी जी जी, thank you ma'am. Siddhant ji, अगर बात करें Rocket Learning की, आप Rocket Learning को पोषण के साथ कैसे जोड़कर देखते हैं?
Rocket Learning एक संस्था है जो प्रारंभिक शिक्षा, अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन में काफ़ी विश्वास रखती है और हमारा ये विश्वास है कि आंगनवाड़ी सेंटर्स पे high quality early childhood education यानी प्रारंभिक शिक्षा प्रोवाइड करी जा सकती है।
जी। जी।
पोषण और शिक्षा ये दो बहुत ज़रूरी पहलू हैं आंगनवाड़ी के, बट हमें ये लगता है कि पोषण के साथ साथ शिक्षा भी कराई जा सकती है।
हम्म। जी।
Poshanmaah एक बहुत अच्छा अभियान है जहाँ पे कम्युनिटी कम्स टुगेदर, माता पिता, आंगनवाड़ीज़, एक गांव के अंदर या एक बस्ती के अंदर जो भी कम्युनिटी है that is coming together.
जी। जी।
वो एक बहुत अच्छा फोरम भी है किसी के माइंडसेट्स या बिहेवियर्स को चेंज करने के लिए।
जी।
तो जैसे कि मैम भी बोल रही थी, I think पोषण के साथ साथ शिक्षा ये या पढ़ाई दोनों साथ में हो, इन चीज़ों पे कुछ अहम विश्वास हैं माता पिता के, कम्युनिटीज़ के, जो इस महीने में शेप करे जा सकते हैं।
जी। जी।
एंड हम डिपार्टमेंट ऑफ सोशल वेलफेयर के साथ पिछले दो साल से काम कर रहे हैं प्रारंभिक शिक्षा में।
जी।
तो PoshanMaah की ये जो नई थीम बनी है इसमें हमें बहुत विश्वास है और इसमें कुछ इवेंट्स हम कराते हैं जिसके अराउंड जिससे एजुकेशन के बारे में बिहेवियर चेंज हो कम्युनिटीज़ में।
हम्म। जी, लेकिन जो आज टाइम है वो बिल्कुल टेक्नोलॉजिकल एरा है और ये ज़रूरी नहीं है कि सबके पास जो है इंटरनेट का जो एक्सेस है वो सबके पास हो। इस मामले में मैम आप क्या कहना चाहेंगे? आपके जो कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं, जो आपके स्टूडेंट्स हैं, वो कैसे पेरेंट्स को इनकरेज करते हैं, उनको कैसे इन्वॉल्व करते हैं?
हम्म, आपने सही कहा कि देखो हमारा जो सोसाइटी है ना, high income group, middle income group और लो इनकम ग्रुप में बटा हुआ है।
जी।
तो हाई वाले मिडिल वाले किसी तरह से नेट पे और जानकारी ले लेते हैं, लेकिन ये जो लो कम्युनिटी वाले हैं ये अपने सारा दिन मतलब रोज़गार में इतना व्यस्त रहते हैं कि इनको जानकारी नहीं मिलती और जो भी कैरी फॉरवर्ड होता है सिर्फ ये उसी के अनुसार अपने बच्चों का पालन पोषण करते हैं। तो हमारे जो बच्चे हैं और जब एनसीसी एक्टिविटी होती है, कॉलेज एक्टिविटी, वहाँ जाके उनको हर एज ग्रुप को टारगेट करते हैं, प्रेग्नेंट लेडी को, लैक्टेटिंग मदर को और इन्फेंट जो बच्चे हैं, क्योंकि जो आंगनवाड़ी में बच्चे आते हैं वो प्री स्कूल चिल्ड्रन होते हैं, लेकिन ग्रोथ एंड डेवलपमेंट जो रैपिड होता है, मतलब वो प्रेगनेंसी से शुरू हो जाता है, गर्भावस्था से।
जी। जी। जी।
अगर गर्भावस्था में माँ काम पर ज़्यादा ध्यान देती रही और ठीक से उसने खाना नहीं खाया तो माँ का मतलब बच्चा तो अपना पूरा पोषण ले लेता है, लेकिन उसे माँ में कमजोरी आ जाती है।
हम्म।
फिर वो कमज़ोर रहेगी तो वो अपने बच्चे का हेल्थ नहीं ध्यान दे पाएगी।
हम्म। जी, बिल्कुल।
फिर जब वो दूध पिलाती है बच्चे को, उस समय भी उसको डबल डाइट खानी पड़ती है, अपना भी खाना चाहिए और बच्चे के हिसाब से भी, क्योंकि जो भी आप बच्चे को खिलाना चाहते हो, विटामिन सी देना है तो मदर को दो, नींबू पानी पिए, दही खाए।
जी।
अब प्रेगनेंसी में जनरली ये होता है कि नहीं मन नहीं हो रहा, इच्छा नहीं हो रही है, पर इन चीज़ों से क्या होएगा कि अगर वो नहीं खाएगी तो उसमें डेफिशिएंसी होएगी, और वो उसकी डेफिशिएंसी नहीं है, वो बच्चे में है। तो जब बच्चा ही वीक जन्म लेगा तो फिर जब आगे हम उस पर कितना भी कुछ करने की कोशिश करें, लेकिन वो पीछे की जो कमियां हैं वो आगे एकदम से हम पूरी नहीं कर सकते हैं।
हम्म। जी।
तो इसलिए हम वो सारी जानकारी उनको देते हैं कि आपको डेली खाना है, प्रोटीन खाना है, फ्रूट खाने हैं, और अगर आप रोज़ नहीं खा सकते तो खाना ज़रूर है, नींबू ज़रूर लेना चाहिए, इम्यूनिटी देता है, दही लेनी चाहिए, फ्रूट लेने चाहिए, मतलब उन्हें पता होता है, लेकिन अगर हम जब बार बार उनको बताते हैं तो पेरेंट्स कॉन्शियस होते हैं और वो खाते हैं, मदर भी।
हम्म। जी। हम्म।
और इसमें सिर्फ मदर ही नहीं, हम चाहते हैं कि फादर भी साथ में, दोनों मिलकर बच्चे का रेयर करें, तो दोनों को हम जानकारी देने की कोशिश करते हैं।
जी।
और फिर प्री स्कूल के बाद स्कूल एज, अब ये नहीं कि बच्चा छोटा है तो सिर्फ वहीं पे ही ध्यान देना है, हम स्कूल में भी, क्योंकि बच्चे टिफ़िन लाते हैं, टिफ़िन कंपलसरी करते हैं कुछ स्कूल्स में, ठीक है, तो वो हमें क्या कहते हैं सिर्फ यहीं तक ही नहीं रुकना है, उसके बाद एडोलेसेंट स्टेज आ जाती है, किशोरावस्था आती है।
हम्म, हम्म, हम्म। जी। जी।
अब यही एक स्टेज होती है जहाँ पर बच्चे अपनी मनमानी करते हैं और खाना मतलब अपनी पसंद का खाना चाहते हैं।
जी, जी, जी।
तो यहाँ भी हमारा इंटरवेंशन, मतलब हमें बीच में बताना पड़ता है कि नहीं, आपको बराबर खाते रहना है। हर स्टेज की अपनी न्यूट्रिशन का महत्व है और हर स्टेज पर डाइट कितनी खानी है।
जी।
हम खाना खाते हैं, मैंने एक कटोरी खाई कि आधा कटोरी दाल खाई, या मैंने सिर्फ क्या कहते हैं परौठी में थोड़ी सी सब्जी लपेटी और उतनी खाई, क्या वो मेरे पूरे दिन के लिए सफिशिएंट है?
हम्म। जी, और एक एक टाइम का मील आपको पूरा दिन एनर्जेटिक नहीं रख सकता। मैम, अगर आंगनवाड़ी की मैं बात करूं, आंगनवाड़ी में मतलब बहुत छोटे-छोटे बच्चे हैं ना, और उनको एंगेज करना, इन्वॉल्व करना और उनको ये बताना कि ये जो एजुकेशन है, पोषण की एजुकेशन उनके लिए कितनी इंपॉर्टेंट है, ये एक चैलेंज है अपने आप में।
नहीं रख सकता।
तो आपकी तरफ से ऐसा क्या किया जाता है इंटरेस्टिंग कि आप उन बच्चों को इन्वॉल्व कर सको?
आपने बिल्कुल सही कहा कि जो आंगनवाड़ी में बच्चे आते हैं बहुत छोटे होते हैं।
जी।
सो यूजुअली वो दो तीन साल से छः साल के बीच का बच्चा जो है वो आंगनवाड़ी में आता है।
जी।
तो जो इतना छोटा बच्चा है उसकी अटेंशन स्पैन बहुत छोटी होती है।
बिल्कुल।
तो एक तो पेरेंट्स को इनकरेज करना कि आप अपने बच्चों को भेजें, आंगनवाड़ी में ज़रूर भेजें और टाइम के बाद जैसे उनका एज आती है तो उनको स्कूल्स में इनरोल करवाया जाए।
हम्म। हम्म।
तो हमारी तरफ से इसी जो इस बार जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है उसका भी एक बहुत अहम हिस्सा है जिसको early childhood care and learning के नाम से बोला गया है, क्योंकि अब जो स्कूल की जो एंटरिंग एज है वो तीन साल हो चुकी है, लेकिन अभी भी हमारे कुछ ऐसे एरियाज़ हैं जहाँ पर कुछ लेबर क्लास है जो या कुछ वर्किंग पेरेंट्स हैं जो बच्चों को अभी स्कूल नहीं भेज पाते, तो उनके लिए आंगनवाड़ीज़ एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है जहाँ पर बच्चे उनके आते हैं और वो एजुकेशन के साथ जुड़ते हैं।
हम्म। जी। जी।
तो इसी में जो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का भी जो एक विद्या प्रवेश एक प्रोग्राम है जिसमें आंगनवाड़ी को, सभी आंगनवाड़ी को ट्रेन किया गया है, उनको स्कूल के स्कूलिंग का जो करिकुलम है उसके बारे में आंगनवाड़ी को बताया गया है।
जी। हम्म।
और ये जो विद्या प्रवेश प्रोग्राम है ये आंगनवाड़ी में जब बच्चा होता है उसको भी करवाया जाता है, और जब वो फर्स्ट क्लास में बच्चा आता है तो उससे उसको पहले जो पहले तीन महीने हैं उसको ये विद्या प्रवेश का कोर्स जो है वो करवाया जाता है।
जी। हम्म।
इसीलिए कि अगर उसने अपने पहले अर्ली चाइल्डहुड के जो उसके साल हैं, अगर वो आंगनवाड़ी में बच्चा रहा है तो स्कूल में आने के बाद वो एकदम से स्ट्रीमलाइन हो सके और अपनी एजुकेशन वो आगे से उसको चला सके। तो जो हमारे आंगनवाड़ीज़ हैं वो काफ़ी मेहनत कर रही हैं। कुछ एजुकेशनल टॉयज़ जो हैं वो बन, बनाए जाते हैं और स्पोर्ट्स को इंट्रोड्यूस किया जाता है, बच्चों को एक नए तरीके से उनको एक जो अर्ली लर्निंग है उस प्रोसेस में उनको डाला जाता है। तो इसके लिए जो है पेरेंट्स को साथ में इन्वॉल्व करते हैं वो बहुत इम्पॉर्टेंट है।
जी।
जैसे कि इनकी जो ऑर्गेनाइजेशन है बहुत अच्छा काम कर रहे हैं ये लोग, ऑनलाइन माध्यम से पेरेंट्स के साथ कनेक्ट कर रहे हैं और आंगनवाड़ी के साथ कनेक्ट कर रहे हैं।
जी।
तो एक अच्छा ब्रिज जो है वो बन रहा है दोनों के बीच में, सो जिससे हमें लगता है कि एक बच्चे की जो अच्छा उसका बेस बनेगा और उसको अच्छा न्यूट्रिशन भी दिया जाता है और उसके साथ साथ उसको आने वाले साल और पढ़ाई के साथ उसको जो है बच्चों को जोड़ा जाता है।
जी। हम्म। जी, मैम का एक पॉइंट बहुत इम्पॉर्टेंट था कि जो बेस है वो बच्चे का छोटी एज में ही बनेगा।
आपकी तरफ से ऐसी क्या इंटरेस्टिंग एक्टिविटीज़ जो है वो स्कूल्स में ऑर्गेनाइज करवाई जाती हैं?
आ, जी आ, मैं पूरी तरह से सहमत हूँ कि छः साल के बच्चे जो होते हैं उनका पचासी प्रतिशत मानसिक विकास छः साल तक हो जाता है। तो बहुत जी।
और एक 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 important, I am so sorry, एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि इस टाइम में बच्चे की जो एनर्जी है उसको चैनलाइज करना भी बहुत बड़ी बात है, उसके लिए आप क्या करते हो?
जी, तो दो तीन तरीके हैं। एक जैसे आपने तकनीकी का भी उदाहरण ले रहे थे आप, तो कुछ माता-पिता तकनीकी के माध्यम से आप रीच आउट कर सकते हैं।
हम्म। जी।
कुछ माता-पिता जो नहीं कनेक्टेड हैं उनके लिए आपको आंगनवाड़ी सेंटर्स पे कुछ ऐसे इवेंट्स डिज़ाइन करने पड़ते हैं जिससे पेरेंट्स और बच्चे एंगेज हों।
जी।
जैसे मैम उदाहरण दे रही थी, हमने आंगनवाड़ीज़ के अंदर डीआईवाई टॉय वर्कशॉप्स कराई हैं जहाँ पे पेरेंट्स साथ में आके ए, आ, दूसरे पेरेंट्स के साथ भी टॉयज़ बना रहे हैं जो आंगनवाड़ी में काम आ, लिए जा सकते हैं बच्चों के लिए।
जी। हम्म।
आ, ऐसे ही आ, बच्चों के माध्यम, बच्चों के लिए जो एक्टिविटीज़ आंगनवाड़ी में कराई जा रही हैं उसमें हम कोशिश करते हैं कि वैरायटी और डाइवर्सिटी ऐड हो। जो बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं जो आज बाकी देशों में इस्तेमाल करी जा रही हैं उससे क्या उदाहरण हैं जो इंडियन कॉन्टेक्स्ट में आंगनवाड़ी के अंदर इस्तेमाल किए जा सकते हैं, वो हम आंगनवाड़ी सेविका को प्रोवाइड करते हैं।
हम्म। जी।
आ, दूसरा ये भी है कि पेरेंट्स, जैसे मैम बोल रही थी, पेरेंट्स, बच्चे और आंगनवाड़ी ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेक होल्डर्स हैं।
जी।
हम ये भी कोशिश करते हैं कि सरकार को या डिपार्टमेंट ऑफ सोशल वेलफेयर को पता चले कि ये जो कार्यक्रम है वो कैसा चल रहा है।
हम्म।
तो हम टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल इस तरीके से करते हैं कि वो डेटा एक्शनेबल फीडबैक दे गवर्नमेंट को।
हम्म। हम्म।
तो टेक्नोलॉजी ऑफ कोर्स रिप्लेस नहीं कर सकती आंगनवाड़ी को, वो कभी भी नहीं होगा।
जी, बिल्कुल।
टेक्नोलॉजी का स्मार्ट यूज़ कर सकते हैं ताकि हमारी आंगनवाड़ी स्मार्ट आंगनवाड़ी बने।
जी।
आ, हम अपने कार्यक्रम को भी स्मार्ट आंगनवाड़ी कार्यक्रम बुलाते हैं ताकि आंगनवाड़ी बेहतर तरीके से कम्युनिटीज़ को एंगेज करें और टेक्नोलॉजी का यूज़ कर पाएँ।
जी। ये एक्चुअली माइंडसेट बना हुआ है कि आंगनवाड़ी के बस एक टाइम पास है बच्चों के लिए, उसमें क्या इनोवेशंस हैं, क्या एजुकेशन है। अगर हम इसको प्ले प्ले वे के साथ कंपैरिजन करके देखें तो मेरे ख्याल से दोनों एक ही लेवल पे हैं।
जी।
मैम अगर बात करें, अ, आपने किशोर अवस्था के बच्चों की बात करी, मैं अगर स्पेशली लड़कियों की बात करूं, आप लैक्टेटिंग मदर्स की बात करते हो, लेकिन उससे पहले जो लड़कियों को सबसे ज़्यादा ज़रूरत है आयरन की, कैल्शियम की, उसके बारे में आप क्या कहना चाहोगे? क्या उसके लिए आपकी तरफ से कुछ किया जाता है?
नहीं, उनको हाँ आयरन रिच सोर्सेज बताए जाते हैं। अब जैसे हम गुड़ गुड़ को हम ऑलमोस्ट भूल ही गए हैं, जबकि गुड़ हमें अपनी डाइट में जैसे खाने के बाद मीठा खाने की इच्छा होती है तो गुड़ की परंपरा को कायम करना चाहिए, ठीक है।
जी। हम्म।
तो आयरन इवन धनिया में बहुत होता है, धनिया की चटनी, तो ये आयरन और लेकिन आयरन तो सब खाते हैं, अगर आप देखें तो आयरन के साथ विटामिन सी खाना बहुत ज़रूरी है उसके एब्जॉर्प्शन के लिए, जिससे वो आपके शरीर में पच जाए। तो आयरन के साथ साथ विटामिन सी का कंजप्शन आयरन की कमी को पूरा करने में मदद करेगा। तो इस तरह से मतलब किशोरों में मतलब आयरन की ज़्यादा ज़रूरत होती है, क्योंकि एनर्जी हम्म, क्योंकि हमारी जो ऑक्सीजन है, अब देखो जो कोरोना में हो रहा था कि ऑक्सीजन नहीं जा पा रही थी हमारे आ, मतलब ब्रेन में, अगर आपका हीमोग्लोबिन अच्छा होगा तो ये मतलब आप हेल्दी फील करोगे।
जी। हम्म, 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 हम्म। हम्म।
ऑक्सीजन ब्लड के थ्रू ही पूरी बॉडी में घूमती है, तो इसलिए आयरन बहुत ज़रूरी है।
जी।
तो आयरन है, कैल्शियम भी बहुत ज़रूरी है।
जी।
तो अब मदर्स भी फोर्टी के बाद उनका कैल्शियम जो है डिपॉजिट नहीं होता है, तो उनको एडिशनल कैल्शियम लेना चाहिए।
जी।
तो ऐसी छोटी छोटी जानकारी हम हर स्टेज वाइज प्रोग्राम बनाते हैं और हमारी जो लड़कियां हैं वो विलेज में जा जा के, कम्युनिटी में जाके इंफॉर्मेशन देती हैं।
जी।
तो इसके अलावा जैसे सर और मैम बोल रहे थे ना, तो हमारे यहाँ पे एक डिपार्टमेंट भी है ह्यूमन डेवलपमेंट, छोटे बच्चों का। उसमें गर्ल्स जाती हैं, पेरेंट्स को बताती हैं कि जैसे इंडोर प्ले, आउटडोर प्ले, क्योंकि पेरेंट्स कहते हैं कि बच्चा खेल रहा है, लेकिन हर तरह का खेल अपनी अपनी इंपॉर्टेंस रखता है।
जी।
अगर बच्चा अकेला खेल रहा है, आपने टीवी लगा दिया, नहीं, आपको उसके साथ खेलना चाहिए।
जी।
और आजकल इतनी इनसिक्योरिटी हो गई कि एक बच्चे को दूसरे बच्चे के साथ नहीं खेलने देते हैं, लेकिन जो ग्रुप प्ले होते हैं, बच्चा बच्चों के साथ ही खेलना सीखता है।
इन्वॉल्व होनी चाहिए। जी।
वो चीज़ें पेरेंट्स नहीं सिखा सकते या कोई बड़ा भाई बहन नहीं सिखा सकता, तो अपने एज ग्रुप के साथ खेलना भी उतना ज़रूरी है।
हम्म। जी।
दूसरा, अब ये देखिए कि कोई भी प्रॉब्लम होती है ना, लैंग्वेज से होती है, लैंग्वेज, और जो ये प्री स्कूल ईयर्स हैं ये लैंग्वेज डेवलपमेंट के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट है।
हम्म।
भाषा का विकास इसमें सबसे ज़्यादा होता है।
जी। हम्म।
आप इसमें दो भाषा भी बच्चे को सिखाएंगे वो आसानी से पिकअप कर लेगा।
जी।
लेकिन आप पेरेंट्स देखो, स्टोरी सुनाना ऑलमोस्ट बंद कर दिया, किसी के पास टाइम नहीं है कि रोज़ रात को बच्चों को सोते समय कहानी सुनाएं।
हम्म।
हम हमारी मैक्सिमम लर्निंग स्टोरीज से होती थी, कहानी होती थी, पंचतंत्र की कहानी, दूसरी दूसरी कहानी, अब टीवी लगा देते।
जी।
लेकिन जो हम बोलते हैं, हम जो जेस्चर, आई एक्सप्रेशन और हम जो एक्सप्लेनेशन बच्चे के हिसाब से मोल्ड भी कर लेते हैं, क्योंकि हम उसमें उनको जो जानकारी देना चाहते हैं कि पिज़्ज़ा नहीं खाना चाहिए।
हम्म।
दो बच्चे थे, एक पिज़्ज़ा खाता था, एक सब्जी रोटी खाता था, वो बीमार पड़ गया पिज़्ज़ा खाने वाला बच्चा, और सब्जी वाला बीमार नहीं पड़ा।
जी।
तो ये हम कहानी में ट्विस्ट करके बच्चे के हिसाब से उसको समझा सकते हैं।
जी।
तो कहानियाँ और कविताएं ये पेरेंट्स को अपना रात को या दिन में, मतलब जब भी टाइम मिले, रूटीन होना चाहिए, ताकि आप बच्चे का सिर्फ शारीरिक विकास ना करें, खाने का ही, मानसिक, सामाजिक और ये भाषा का विकास, ये सारे विकास बहुत ज़रूरी हैं।
जी। ये एक रूटीन होना चाहिए। जी। जी मैम, 2018 में इसकी शुरुआत हुई थी Poshanmaah मनाने की, लेकिन उसके बाद एक ऐसा ब्रेक लगा जिसकी वजह से सारी दुनिया जो है एकदम थम सी गई।
हम्म हम्म हम्म।
तो वो टाइम जो था बहुत क्रूशियल टाइम था, स्पेशली जो बच्चे घर पे बैठे थे जिनके पास इंटरनेट का एक्सेस नहीं था। हालांकि गवर्नमेंट ने उस टाइम पे कुछ खास इनिशिएटिव्स लिए थे इंटरनेट एक्सेस के लिए।
हम्म हम्म।
उस टाइम आप लोगों ने अपनी जो एक्टिविटीज़ हैं उनको कैसे कंटिन्यू रखा?
कोविड का जो फेज़ था पूरी दुनिया ने उसको झेला है और कईयों के लिए बहुत बुरा वो फेज़ रहा है।
जी। हम्म।
तो क्योंकि उस दौरान बच्चे जो हैं वो आंगनवाड़ी में नहीं आ पा रहे थे, तो जो हमारी आंगनवाड़ी वर्कर्स हैं वो उस दौरान भी वो डोर टू डोर गई हैं और जो ज्ञान या जो भी चीज़ें हैं जो वो बच्चों के पेरेंट्स को घर पर जाकर बता सकती थी वो उन्होंने किया है।
जी। हम्म।
उसी के साथ साथ जो जैसे हमारा जो आंगनवाड़ी बच्चों को जो खाना दिया जाता था, जो कुक्ड मील जो उनको बच्चों को एक पोषक खाना जो आंगनवाड़ी इसमें दिया जाता है, तो उस दौरान सरकार की जो गाइडलाइंस के मुताबिक वो टेक होम राशन की फॉर्म में उसको कन्वर्ट किया गया ताकि बच्चे को जितना उसको पोषण चाहिए वो उसको उसके घर पर जाकर डोर स्टेप पे आंगनवाड़ी ने पेरेंट्स को वो डिलीवर किया है।
जी। जी।
तो उससे मुझे लगता है कि एक कनेक्टिविटी जो है वो बच्चे के साथ और पेरेंट्स के साथ आंगनवाड़ी के थ्रू वो बनी रही है।
हम्म।
और उसी के साथ साथ कोविड के बारे में भी वैक्सीनेशन में इन सब चीज़ों में आंगनवाड़ीज़ ने बहुत अच्छा का, काम जो है वो किया है। तो जो आ, हमारी तरफ से पूरी कोशिश उस दौरान भी रही है कि बच्चों को एक एडिशनल सप्लीमेंट फूड जो है वो उनके घर पर उनको मिले ताकि किसी भी वजह से वो उस पोषण से वंचित ना रहें।
जी। जी अ, यही सवाल सर मैं आपसे भी पूछना चाहूँगी कि आपकी तरफ से इस प्रोग्राम को कंटिन्यू कैसे रखा गया उन दो सालों में?
जी, आई थिंक तकनीकी एक हद तक कम्युनिटीज़ में आज पहुंची हुई है। अ, तो 60 से 70% घरों में एक ना एक स्मार्टफोन है।
जी।
तो जहाँ पे स्मार्टफोन है वहाँ पे तो हम सिंपल ऐप्स जैसे व्हाट्सएप ग्रुप्स के माध्यम से गतिविधियाँ भिजवाते रहे।
जी।
जैसे मैम बोल रही थी बेड टाइम स्टोरीज़ हम भेजते थे कि आज आप अपने बच्चों के साथ ये स्टोरी यूज़ कर सकते हैं, आज आप घर पे दो दाल लेके उनको सॉर्टिंग सिखा सकते हैं।
जी। हम्म। हम्म, हम्म,
बेसिक स्किल्स जो माता-पिता बच्चों के साथ एकदम घरेलू आइटम्स के साथ प्रैक्टिस कर सकते हैं, इस टाइप की एक्टिविटीज़ पैंडेमिक में भी गई और अभी भी कंटिन्यू हो रही हैं।
हम्म। जी।
साथ साथ आंगनवाड़ी सेविकाओं को ये इन्फॉर्मेशन शेयरिंग की कौन से माता-पिता ऑलरेडी सक्रिय हैं, कुछ एक्टिविटी करके भेज रहे हैं, तो जब आप विजिट्स कर रहे हैं, जैसे उनने विजिट्स करी जो कि बहुत ही, अ, बहुत यूज़फुल था कम्युनिटी में, तो वो विजिट्स वो प्रायोरिटाइज़ कर पाए कि अच्छा ये 10 बच्चे ऑलरेडी सक्रिय हैं हमारे ग्रुप पे, तो शायद 5 बच्चे जो कनेक्टेड नहीं हैं किसी भी कारणवश, वहाँ पे घरों में जाना बहुत ज़रूरी है।
हम्म, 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 हम्म। जी।
अ, तो ये अगेन तकनीकी का थोड़ा स्मार्ट उपयोग, अ, दूसरा पेरेंट्स को कंटिन्यूसली एंगेज रखना, अ, खास करके उस समय पे जब माता-पिता के पास भी थोड़ा समय था तो उनकी आदत बन बनने के लिए अच्छा समय था वो, और बहुत सारे माता-पिता की आदत बन गई एंड वो आदत अभी भी कंटिन्यू हो रही है।
हम्म, हम्म। हम्म। जी। हम्म। जी।
अ, तो, अ, हमें उस समय को जो भी हम बेस्ट यूज़ कर सकते थे उस तरीके से करना था।
जी।
अ, तो आंगनवाड़ी सेविकाओं को कैसे हम डेटा प्रोवाइड करें, माता-पिता को कैसे एक आदत का एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करें और गवर्नमेंट की तरफ से वो कार्यक्रम जा रहा है, अ, ये माता-पिता को पता रहे ताकि मतलब उनको ये एहसास हो कि गवर्नमेंट और आंगनवाड़ी हमारे साथ हैं, अ, क्योंकि उस समय पे सबको, अ, इस चीज़ की ज़रूरत थी कि मतलब हमारा साथ दिया जा रहा है।
हम्म, हम्म, हम्म। जी। जी, जी, जी। जी। जी, जी, जी। मैम अगर बात करें कि आपके जो आ, आने वाले टाइम में आपने लोगों को इन्वॉल्व करके रखना है, वो चाहे एनसीसी के थ्रू हो, चाहे आपके इंडिविजुअल क्लासेस के थ्रू हो, तो उसके लिए आपकी क्या एक्टिविटीज़ हैं जो आप चाहते हो कि आप प्लान में रखो और इनकी इम्प्लीमेंटेशन भी प्रॉपर हो सके?
जो हम उनके इन्वॉल्वमेंट के लिए करते हैं, उनको जागरूक बार बार करते हैं। एक तो रैली निकालते हैं हम, रैली कि इसमें मतलब ऐसा ऐसा नहीं है कि सिर्फ बच्चे बच्चे, जो बुज़ुर्ग हैं ना उनकी हेल्थ भी उतनी इम्पोर्टेंट है।
हम्म।
तो हम टारगेट मतलब ग्रुप बना के कि अभी वृद्ध लोगों के लिए हमें इंफॉर्मेशन देनी है, अभी बच्चों के लिए देनी है, अभी एडोलेसेंट के लिए देनी है कि उन वो ड्रग्स पे ना जाएं, खाने पे जाएं।
जी। हम्म। हम्म।
तो ऐसे भिन्न भिन्न प्रकार के हम कार्यक्रम प्लान करते हैं, तो रैली के थ्रू और उनके साथ इनफॉर्मल डिस्कशन और डोर टू डोर जाके बच्चे उनको जानकारी देते हैं।
हम्म। हम्म। जी, आप जब सोसाइटी में जाते हो, फेस टू फेस लोगों से मिलते हो, तो कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स होंगी जो आप फेस करते होंगे।
हाँ।
कैसे सवाल आपको अ, किए जाते हैं लोगों की तरफ से और क्या चैलेंज आपके लिए रहता है कि उनको आप जो इन्फॉर्मेशन देने के लिए गए हो वो उन तक पहुंच सके?
हाँ, क्योंकि देखो आ, आ, किसी को किसी को भी अगर आप भोजन के बारे में या किसी भी बच्चे को कैसे रेयर करना उसके बारे में बताओगे तो कहेंगे हमें आता है, लेकिन उसे बताने के लिए कि हाँ हमें आता है, लेकिन हम सिर्फ क्या कहते हैं कॉन्शियस, मतलब हम आपको थोड़ा सा जागरूक करना चाहते हैं कि कुछ गलतियाँ हो रही हैं जिन्हें आप ना करें। अब कलात्मक तरीका, क्रिएटिविटी है, अगर आपने खाना देना है, हमें मालूम है कि आप रोज़ चपाती देते हैं, लेकिन बच्चे को अगर हम साथ के साथ चपाती को ट्रायंगल में कर दिया, शेप में कर दिया, चावल दे रहे हैं कटोरी में दे रहे हैं, उसको क्या कहते हैं सेमी सर्कल करके दे दिया, तो थोड़ा सा बच्चा भी खाने में इंटरेस्ट देगा।
हम्म। जी।
और टिफ़िन, जैसे टिफ़िन बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चे के लिए, तो टिफ़िन में किस तरह से सरप्राइज चीज़ें आप रख सकते हो, क्योंकि जैसे काजू रख दिया, बादाम रख दिया, बच्चा इन चीज़ों से इंस्पायर होता है कि हाँ मुझे आज कुछ मिला।
हम्म। जी।
क्योंकि देखो गवर्नमेंट के प्रोग्राम हैं वो चल रहे हैं, वहाँ पे जाके खाते हैं, लेकिन हमारे पेरेंट्स को भी हम उनको रिस्पॉन्सिबिलिटी है किस तरह से वो उनको दे सकते हैं, तो उन्हें टिफ़िन का ज़रूर हैबिट रखना है।
बखरा। जी।
और बच्चों को हमारी कोशिश ये रहती है कि इन्वॉल्व करें, इवन जेंडर इक्वलिटी की बात करते हैं ना, तो हमारा ये रहता है कि आप बॉयज़ को भी किचन में आने दीजिए, आप उसको बिल्कुल उस किचन से बाहर मत रखिए।
हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी, जी।
तो ये थोड़ा सा जागरूक की जेंडर इक्वलिटी रहे कि मतलब आप खाना नहीं बनवा रहे तो एटलीस्ट वो किचन में आए, उन्हें पता चले कि ये सारे मसाले होते हैं, इन मसालों से क्या क्या फ़ायदे होते हैं, तो इनका इन्वॉल्वमेंट भी होना चाहिए।
जी। जी। जी, जी।
तो हम एक पर्टिकुलर ग्रुप को किचन से अलग रखें ये ठीक नहीं है, क्योंकि बच्चे की रेयरिंग में दोनों ग्रुप का इक्वल होना बहुत ज़रूरी है।
जी। हम्म। जी, ये सेम ही सवाल मैं आपसे जानना चाहूँगी मैम कि आपके लिए क्या चैलेंजेस रहते हैं जब आप आम लोगों से मिलते हो?
देखिए, सबसे बड़ा चैलेंज तो यही रहता है कि पेरेंट्स को मोटिवेट करना कि वो अपने बच्चों को घर पर ना बिठाएं।
हम्म।
तो आंगनवाड़ी, जैसे मैंने पहले कहा कि एक ऐसा माध्यम है उन पेरेंट्स के लिए जो अपने बच्चों को एक मेन स्ट्रीम स्कूल्स में नहीं भेज पा रहे हैं किसी भी वजह से, अपने काम की वजह से या किसी आर्थिक अपनी अवस्था की वजह से वो नहीं भेज पा रहे हैं, या जिनके कुछ ऐसे, तो उन बच उन पेरेंट्स को ये मोटिवेट करना कि आप बच्चे को घर छोड़ने की बजाय आप उसको आंगनवाड़ी में छोड़िए।
जी।
तो ये एक बहुत ज़रूरी होता है हमारे लिए, जिसके लिए हमारी आंगनवाड़ी डोर टू डोर जाती हैं और पेरेंट्स को मोटिवेट किया जाता है।
हम्म। जी।
उसी के साथ साथ डाइट के बारे में पेरेंट्स को बताना जो है वो भी बहुत ज़रूरी होता है।
हम्म।
जैसे कि जो ट्रेडिशनल फूड्स हैं उनकी हम जानते हैं कि आजकल कहीं ना कहीं वो छूटते जा रहे हैं।
जी।
सो uh, किसी भी वर्ग के लोग हों, जो आजकल जंक फूड है, इन सब चीज़ों ने इतना मार्केट को या हर चीज़ को इतना ओवर पावर कर लिया है कि जो हमारे ट्रेडिशनल फूड्स थे या जो न्यूट्रिशियस जिनकी वैल्यू थी वो कहीं ना कहीं ख़त्म होती जा रही है।
हम्म। जी।
तो इसीलिए उन चीज़ों को दोबारा उनकी डाइट में इंट्रोड्यूस करना और उनको मोटिवेट करना कि आप बच्चे को वही रागी, ज्वार, बाजरा जो मिलेट्स हैं उनकी इम्पोर्टेंस क्या है उनको हम बताते हैं।
जी। हम्म।
और ये हमारे लिए थोड़ा चैलेंजिंग भी रहता है, कई बार कुछ अफोर्ड नहीं कर पाते या कि कुछ भी है, तो हम एटलीस्ट जब उनको टेक होम राशन हमने शुरू किया तो उसका कॉन्सेप्ट यही था कि बच्चे को घर बैठ के वो उसका जो पोषक खाना है वो मिल रहा है।
हम्म।
पेरेंट्स को ये ना हो कि नहीं हम बच्चे को नहीं भेज सकते हैं, हमारा बच्चा नहीं आ सकता है। जब जब कोविड रहा तो उस दौरान हमारी ये जो ये गतिविधियाँ हैं उन्होंने काफ़ी सहयोग दिया, जिससे कि पेरेंट्स और हमारा कनेक्शन नहीं टूटा। तो जो बच्चा है वो अपने आंगनवाड़ी के साथ जुड़ा रहा।
जी। हम्म।
और अब जैसे कि एजुकेशन, जैसे पढ़ाई जो है उसके साथ जुड़ गई है, तो इसलिए मुझे लगता है कि आंगनवाड़ी और भी इसकी अहम अहमता जो है वो महत्वता बढ़ गई है, क्योंकि ये एक कहीं ना कहीं प्री स्कूल, प्राइमरी स्कूल या जिसको हम प्ले स्कूल्स कहते हैं उनको ये रिप्लेस करता है।
जी। जी। जी।
तो सिर्फ ये पेरेंट्स को बताना कि आपका आपको पाँच साल तक बच्चे को घर पे नहीं बिठाना है, उसको अगर आप प्ले स्कूल नहीं भेज सकते हो तो एटलीस्ट उसको आंगनवाड़ी ज़रूर भेजिए।
हम्म। जी।
तो लेकिन हमारे जो कमिटमेंट है आंगनवाड़ी की और कुछ एनजीओज हमारे साथ हैं, एनसीसी वर्कर्स, वॉलंटियर्स हमारे साथ होते हैं, तो ये एक जॉइंट एफर्ट है, एक जन आंदोलन है जिसके थ्रू हम अपने जो पर्पस को अचीव कर पाते हैं।
हम्म। जी। जी। अ, अगर आपकी पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बात करूं, आप एक चीज़ को टेक्निकली देखते हो और जब सोसाइटी से रिलेट करने की बात आती है तो आपको क्या लगता है कि कुछ ऐसी नई इनोवेशंस हैं जो होनी चाहिए, कुछ ऐसी पॉलिसीज़ जो हैं वो लोगों के लिए बननी चाहिए, तो आप इसके बारे में क्या सोचते हो?
हाँ, इसमें तीन पहलू हैं मेरे ख्याल से। एक है हम उसको एम बुलाते हैं, ए इज़ एस्पिरेशन या अवेयरनेस, कि बच्चों को अगर शिक्षा या पोषण के लिए कुछ चीज़ें सिखानी है तो पेरेंट्स को उसकी एस्पिरेशन होनी चाहिए कि इससे काम आएगा कुछ।
हम्म।
I is information, कि अगर मैं करना चाहता हूँ तो मैं कैसे एंगेज करूँ।
हम्म।
एंड एम इज़ मोटिवेशन, जहाँ पे अगर आप पेरेंट्स कोई आदत बना रहे हैं तो उस पर मोटिवेशन हो। आई थिंक पॉलिसी इसमें हेल्प कर सकती है कि एस्पिरेशन या अवेयरनेस बिल्ड करें।
जी।
जैसे मैम बोल रही थी कि आंगनवाड़ी भेजना ज़रूरी है, राइट, आंगनवाड़ी में शिक्षा प्रदान करी जा रही है, इस चीज़ की अवेयरनेस आए, पेरेंट्स एस्पायर करें कि मेरा बच्चा अगर या बच्ची अगर पढ़ेगी या पढ़ेगा तो वो लाइफ में बेटर करेंगे।
जी। जी। हम्म।
उसके बाद इंफॉर्मेशन और मोटिवेशन देने के माध्यम I think सरकार को और आंगनवाड़ीज़ को कैसे बेहतर प्रोवाइड करे जा सकते हैं।
हम्म।
जैसे अ, अभी मैम उदाहरण दे रही थी कि कई पेरेंट्स डायरेक्टली अगर बोला जाए तो नहीं मानेंगे, बट अगर उनको किसी और माता पिता की कहानी बताई जाए तो शायद मान जाएंगे।
जी। जी।
या किसी ग्रुप में हो रहा हो जहाँ पे पांच माता पिता सक्रिय हैं और छठा माता को लगेगा कि अच्छा मेरे को भी अब एक्टिविटीज़ देनी चाहिए, तो कैसे हम सोशल पुल क्रिएट कर पाएँ फॉर इंफॉर्मेशन एंड मोटिवेशन।
हम्म। जी। जी।
हम Rocket Learning में यही बिलीव करते हैं कि ये तीनों पहलू पॉलिसी को और सरकार को देने चाहिए।
जी।
एनईपी बहुत अच्छा स्टार्ट है, पोषण भी पढ़ाई भी एक बहुत ही अच्छा, बहुत महत्वपूर्ण कदम है उस उस डायरेक्शन में, एंड हम होप करते हैं कि पोषण भी पढ़ाई भी poshanmaah में आगे भी थीम रहेगी।
जी। जी। अ, मैम आपसे मैं मैसेज लेना चाहूँगी आम आवाम के लिए कि आप क्या कहना चाहते हो लोगों के लिए कि इस टाइम पर जो टाइम है बहुत क्रूशियल चल रहा है, कोविड की वजह से बहुत ज़्यादा लोग जो है वो कुपोषण का शिकार हो चुके हैं, तो आप क्या कहना चाहोगे?
जी। देखिए, मैं मेरी सभी से यही गुजारिश है कि हमारी जो डेली रूटीन है उसमें से जो पोषण है वो कहीं ना कहीं छूटता जा रहा है। ना कि सिर्फ बच्चे, हम बड़े भी, बुज़ुर्ग भी, क्योंकि डाइट इतनी ज़्यादा बदल चुकी है। जो हमारे बुज़ुर्ग हैं हम उनको देखते हैं, आज भी उनकी सेहत अच्छी है, आज भी वो अच्छा काम करते हैं, वो सिर्फ इसलिए क्योंकि कहीं ना कहीं उन्होंने एक अच्छी खुराक खाई है।
जी।
तो हम सब उस चीज़ से वंचित हैं क्योंकि जो जंक फूड है या जो प्रोसेस्ड फूड है, प्रोसेस्ड शुगर है, वो इतनी ज़्यादा मार्केट में है और हम जैसे कह सकते हैं कि जो ज़ुबान का स्वाद है वो इतना ज़्यादा ज़रूरी हो चुका है कि हम जो हमारी जो ट्रेडिशनल फूड्स हैं वो जो या जिसको हम पौष्टिक खाना जो है वो कहीं ना कहीं छूट रहा है।
जी।
तो उसमें ये किसी एक के कहने से या दो के कहने से नहीं होगा, ये तभी हो सकता है अगर ये एक ग्रुप एफर्ट हो, तो जिसमें डिफरेंट जो गवर्नमेंट के ऑर्गेनाइजेशंस हैं, गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट्स हैं, तो ये एक कोलैबोरेटिव एफर्ट है।
जी।
अगर हम शिक्षा भी और पोषण और पढ़ाई की बात करें तो एजुकेशन और सोशल वेलफेयर दोनों डिपार्टमेंट की जॉइंट कोलैबोरेशन है कहीं ना कहीं।
जी।
जैसे मैम जो है होम साइंस कॉलेज से हैं तो इनकी एक कंट्रीब्यूशन है, एनसीसी वालों की कंट्रीब्यूशन है, ये एक प्राइवेट सेक्टर से हैं, इनकी एक कंट्रीब्यूशन है।
जी।
तो जब सभी सेक्टर्स की जॉइंट कंट्रीब्यूशन होगी तभी एक रेवोल्यूशन आ सकता है, तभी एक अच्छा रिजल्ट जो आ सकता है।
जी।
क्योंकि जो हमारे जो डेटा है वो बताते हैं कि आज भी बहुत से ऐसे बच्चे हैं जो कि कुपोषण का शिकार हैं, मालनरिश्ड है, माल न्यूट्रिशन है। तो ये एक ऐसी टेंडर एज है कि इस उम्र की जो, जैसे मैंने पहले भी बताया कि एक नींव की उम्र है, अगर नींव कमज़ोर होगी तो वो कभी भी कुछ भी वो आगे बच्चा कर ले उसकी वो लाइफ जो है वो वैसी नहीं हो सकती।
जी। जी।
तो इस उम्र में, इस टेंडर एज में, प्रेग्नेंट प्रेगनेंसी के दौरान, लैक्टेशन के दौरान जो जो पोषण की आवश्यकता है उस बारे में लोगों को खुलकर बात करनी चाहिए। और जैसे कि जेंडर की सेंसिटिविटी की बात की, वो भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अक्सर घर में खाने की ज़िम्मेवारी या इन सब की ज़िम्मेवारी सिर्फ लेडीज़ को सौंपी जाती है कि उन्हीं ने उन्होंने ही देखना है, तो जो कि कहीं ना कहीं गलत है। मुझे लगता है कि मर्दों को भी उतना ही इस चीज़ में इन्वॉल्व होना चाहिए।
जी।
डाइट के बारे में बच्चा क्या खा रहा है, अगर माँ वर्किंग है तो एटलीस्ट उसके फादर को या उसके दादा को भी उसके घर में बच्चे की नीड्स का पता होना चाहिए।
मतलब ये घर में भी एक जो है जॉइंट एफर्ट है।
घर में जी जी जॉइंट एफर्ट होना चाहिए कि घर में गर्भवती औरत है तो सबको पता होना चाहिए कि उसके बारे में उसका क्या अच्छा है क्या बुरा है।
जी।
तो एक जॉइंट एफर्ट अगर होगी, सबकी एफर्ट होगी तो ही वो हो सकता है। PoshanMaah एक अवेयरनेस कैंपेन की तरह जो है वो चलाया जाता है ताकि इस एक महीने में हम ऐसी एक्टिविटीज़ कराएं ताकि लोगों को हम इन्वॉल्व करें, पेरेंट्स को इन्वॉल्व करें और सभी वर्ग के लोगों को इन इस बारे में जानकारी दी जा सके।
जी। जी, thank you so much ma'am.
Thank you.
आज की ये जो चर्चा थी इसका बेसिकली यही मोटिव था कि हर घर में हर शख्स जो है अपने पोषण के लिए इतना अवेयर हो, हमें पता हो कि हमारे बच्चे क्या खा रहे हैं, हमारे घर की रसोई में आज क्या बन रहा है। और उम्मीद करते हैं कि ये जो चर्चा थी इससे आपको कुछ ना कुछ अपने लिए ज़रूर मिला होगा। और आज आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया इस चर्चा में पार्टिसिपेट करने के लिए। Once again thank you so much.
Thank you.
Thank you.